अज़ के जो सेशन है वह है अक्टूबर मन्त प्रप्रेशन प्लान क्योंकि आज फास्ट अक्टूबर है आप लोग वेट कर रहे थे और कई दिनों से मैसिज भी कर रहे थे कि सर नेक्स्ट मंत में क्या-क्या चीजी है जो क्लास में कवर होगी और सब से अश्ची बात यह कि कि आप सभी आलना इस्टूइंट जो रेगुलर जुड़े हुए हैं और आप उसी पैटन को फॉलो कर रहे हैं जिस पैटन पर एकट्वी में चलना इसका आपको डेफिनेटी फायदा मिलेगा क्योंकि आप लोग टेस्ट भी वाकायता दे रहे हैं और आप लोग जो नए- मैं धीरे-धीरे बताता चलूँगा जिससे कन्फूजन ना हो और डूफ राफ आप सभी ओल्लाइन इस्टूइंट को एक मैसे और देना चाहूंगा कि अभी ओल्लाइन कोर्सेज में बहुत सारी चीज़े हमने आइड करी आपके कहने पर और क्योंकि ऑल्लाइन सब्सक्राइब करें और आपके साथ शेयर कर रहें उसका परपस क्या है वो बता दूँ क्लासिज को शेयर करने का पर पसक्ति अब आपको पर्मूटेशन का मिली होगी तिग्नामिल्टी की मिली होगी परभीटी की मिलेगी इनका परपस बता दो कि एक क्लास में कितना पूर्शन कवर किया जाता यह बताना वो एक चीज इंपॉर्टेंट है कि एक क्लास में क्योंकि कई बार आप या तो बहुत ज़ादा वीडियो देख लेते हैं बहुत कम तो आपके लिए जवी नहीं कि ये सेशन जो क्लास वाल उन पेपर्स के बारे में मैं जा आपसे डिसकुस करना है कि उसमें पर्फॉर्मेस कैसे आए पेपर के लेबल को हमने कैसे डिजैन किया है और क्या क्या चीज़ें जो आपको कवर करनी है और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट कोशन जो नए बच्चे जुड़ रहे मुझ से जो बच्चे मुझ से बात करतें अभी लगवग सबी नए बच्चों का एक कौमन कोशन हैं कि सर एक मत बचा है ये बताईए अगर अभी से परेशन करेंगे तो होगा की नहीं जितने बच्चों ने मुझ से बात किये मैंने सबको एकी बात बोली है अगर आप एसे सेशन होगा बिना मैच खेले कोई मैच नहीं जी सकता मैं हमेशा आपको हमेशा स्कोर्ट का एक्जामपल देता है इसकी हो अगर आप चाहते हो कि किसी मैच में जीतो तो खेलना तो प्राइमरी स्टाप है जीतो गया हो गया वो बात की बात है पर बिना खेले डिसीजन लेना गलत है दूसरा अगर आपने यह सुचा है कि अभी भी क्योंकि मैं आपको आज भी बोलू पिछले कई सालों के रिकॉर्ड है जनवरी में जुएन करने वाले बच्चों ने भी रिजल्ट दिये हैं और कई बार को एक साल पहले प्रेशन करके भी नहीं दे पाता है क्योंकि डिपैंट करता है कंसिस्टेंसी कितनी है अभी भी बहुत सफीशेंट टाइम है क्योंकि अभी रोज ऑलनाइन इस्टुएंट जोड़ना है इसलिए मैं आपके साथ पूरे मंद के साथ आजकल पिछले सिले बस को डिस्कुस करता हूँ आप मेंसे कुछ बच्चे जो कॉलेज गोई है उनकी भी कुछ प्रॉलम से जो आपने मुझे बताई है वो भी मैं डिस्कुस करूँगा कि अगर कॉलेज जाते हैं तो कई बार दो दो तीन तीन टॉपिक मानेज नहीं होते हैं ऐसे में क्या करें तो यह सेशन का परपज ही है और इसलिए मैं हर मंद के स्टार्टिंग डेट में ही लेता हूँ कि मैं आपको बता पाऊं कि क्या एक चीज है जो आपको करनी है क्या चीज है जो इंपिटर्स की तरफ से आड हो रही है तो आड होने वाली चीज है कि अब आपको रेगूलर क क्लास जो होती है वो एक्च्छ आपको मिलती जा रही है अब इस एक्च्छ क्लास का परपज यह है कि क्योंकि हर चीज को कि जग से पढ़ना यह बताना क्योंकि आप मेंसे कई लोग जो कंफूजन भाव आप दूर हो जाएगा आपका तो यह एक चीज है जो हमने कर दी है अब आप समझे पहले कि क्या-क्या topic class में हो चुके हैं और क्या-क्या topic होने वाले upcoming topic भी मैंने लिखे हैं अपर क्या topic होने वाले हैं October में और Sunday test में जो एफिल चालू किये हैं उसमें आपकी performance कैसे आईगी ये सब discussion करते हैं आप सभी नए बच्चों को जो online अभी अभी जुड़े हुए online courses से जुड़े हुए आप सब को बोलूँगा बिल्कुल panic मत हो ये परिशान मत हो ये ये syllabus जिनका हो चुका है कई बार जब आप लोग जुड़ते हैं तो एकदम से सुचते हैं सर इतना syllabus हो गया हम कैसे करेंगे आपको सभी चीजे एक साथ नहीं करनी हैं कैसे करनी है वो बताऊंगा इवन मैं बोलूँगा अगर आपने अभी तक भी decision ले लिया तो immediately decision लेके पढ़ा ही चालू करें प्रॉपर systematic में या तो classroom courses जुड़ें या online course पर action ले लें क्योंकि इस समय placement के time में बात करें तो आप खुद net पे देखें बहुत अच्छे placement हो रहा है किसी भी NIT से इस समय 20-25-25 लाग के एक एक दो दो नहीं आठाट ददद स्टूट को package मिला इस समय त्रीची में more than 15-20 स्टूट ऐसे जिनको 30 लेक्स को उपर package मिले यह नीज आप खुद देख सकते हैं यह बहुत अच्छा time है कुछ बच्चे यह भी कन्फीज होते हैं कि आने वाले समय में M.C.A. का स्कोप खतम हो जाएगा आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा M.C.A. या B.E. का स्कोप खतम नहीं होगा आपने कहां से किया यह important अगर आप कोई local या private college से करेंगे जिसकी जहा आपना मिले पर आप कोई भी national level के या अच्छे जूट से करते हैं तो problem नहीं है इसलिए कहीं misguided बदो यह ना B.E. में ना M.C. में problem कहीं नहीं है यह exam तो अभी कोई date नहीं है अगर December में होना होगा तो मैं आपको बता जाता हूं end of October तक आ जाएगा या first week of November तक आ जाएगा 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 अगर नहीं आता है तो इसका मतलब महीं में होगा तो उसके लिए panic मत होई आप जो भी exam की जब भी date आईगी उसके session आपको जिस दिन notification आएगा आपको मिल जाएगा इसलिए आपको उसके लिए परिशान नहीं होना है नए student को सभी को बोलना चाहूंगा आप जो नए जुड़ते जा रहे हैं कि हर रोज कही सारे बच्चे online course से जुड़ते हैं classroom से भी जुड़ते जाते हैं हम लोग हर महीने जो बच अगर दो एंट से पढ़ाई करेंगे तो यह बिल्कुल पॉसिबल है कि आप टाइमली से लिबस भी कर पाएंगे और ताइमली स्कूर भी कर पाएंगे और याद रखिए knowledge oriented पढ़ाई करिए result oriented पढ़ाई मत करिए result को दिमाग में रखके पढ़ाई करेंगे तो ही problem होगी उ अगर आपने hard work किया मेहनत की तो इसका कोई कभी side effect नहीं कोई नुकसान नहीं हो सकता इसलिए बिल्कुल खराब घवराए ना जैसे तर टाइम करीब आता तो यह सब चीजे होती है कई सारे topic का बढ़न होता मैंने बोल्ट पित्न सारे topic लिखें यह देखके आप घवरा भी कि LJ वरा में set, quantity equation, binomial theorem, permutation combination, matricion and determinant, probability, complete हो चुका है, trigonometric ratio, trigonometric argenities, trigonometric equation, यह complete हो चुका है, modulus function, in equation, log, log and expo, यह cover हो चुका है अब LR की बात करें तो number system, clock and calendar, coding and decoding, blur relation, direction sense and sitting arrangement और एक और चीजार रखें जो जो topic लिखें, अगर इन topic में से कोई भी topic जैसे ही class पे cover होगा, आपको उसके session मिलते जाएंगे, इसलिए आपको बिलकुल भी नहीं घवराना है, आपको वो sessions regular basis पे मिलते जाएंगे तो कि जो आपको papers आते हैं, उसी के साथ इन topics के links भी आपको मिलते हैं तो आपको वो सोचना नहीं है, अब क्या-क्या होने वाला है, property of triangle and solution of triangle, inverse trigonometric function, आपको बन की बात कर रहा हूँ, function, limit continuity and differentiability, differentiation, यानि basically trigonometry इस मन्त में end होगी और calculus इस मन्त में start होगा, अब एक चीज और बताना चाहता हूँ, कि जो काम हम क्लास में करते हैं, वही चीज आपको घर रखे करनी है, वही कोड से वही सारी चीजे इसलिए आपको परिशान नहीं होना है, क्या-क्या चीजे ध्यान रखनी, number one, जैसे trigonometric में यहाँ बच्चों पे performance नहीं आ रही थी, trigonometric एक ऐसा topic है, जिसका, क्योंकि बाकी algebraic topic आप तहीं नहीं पढ़ते रहते हैं, तो trigonometric कम पढ़ते हैं हम 11 के बाद या 12 के बाद, तो ऐसे में trigonometric में performance नहीं आ रही थी, इसलिए जो चीजे पढ़ा ही गई थी, trigonometric ratio, trigonometric identity और trigonometric equation यह दुवारा पढ़ाया जा रहा है, इसलिए आप अगर किसी topic में perform नहीं कर पा रहे हैं, तो घवराए ना पहले उस topic पे धीरे-धीरे command बनाए, trigonometric को उत्ता detail में पढ़ाने का परपार है, calculus पे command के लिए trigonometric का आना ज़रूरी है, तो ये एक चीज़ याद रखे, अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो nice student है, उनको जो nice student जूरते जाते हैं, जिनसे मेरी बात होती हैं, उनको बोलता हूँगा, trigonometric start करो, trigonometric start करने के साथ, एक end पर try करो, देखो, आप कहने को हमारे पास 8 month है, अब जो पुराने बच्चे हैं, मैं उनसे बोलता हूँ, 4-5 hour पढ़ो, नय को बोलूँगा, 6-7 hour पढ़ो, तो 8 months, 12 मन्त के बराबर हो जाएंगे, और college going के लिए बात करो, जिनका college हो चुका है complete, उनके पास तो 15 खंटे पढ़ने के लिए, उनको तो सूचना ही नहीं है, पर जिनका college अभी जा रहा है, वो भी 4 खंटे तो college के साथ time निकाल सकते हैं, दूसरा October मन्त में बहुत सारे festivals होते हैं, तो आप सब लोगों को क्या करना समझिए, जो मैंने फिर बोला फिर बता रहोगी, यहां पर हम हर महीं ले, current topic के साथ बच्चे को जोडते हैं, और दूसरे end पर एक अलग से class लेके, पिजा आने topic धीरे-धीरे algebra के cover करते हैं, वही चीज़ आपको करनी है, आप सभी को करना यह चाहिए, कि तिगना मेंटी पढ़ना चालू करना चाहिए, पहले function, तिगना मेंटी ratio, तिगना मेंटी गाजियन किटी, तिगना मेंटी equation, और दूसरे end पर, जैसे set, फिर quantity equation, binomial theorem, matrically determinant, PNC बाद में कर सकते हैं, PNC जैसा भी class में PNC चला है, probability, ऐसे एक एक करके, फिर हपते में चार दिन यह पढ़ें, दूसरे end पर, और दो दिन हपते में, इन topics के session जो देखें, आपने end को करें, इस तरह से, छे दिन में, चार दिन math, और दो दिन reasoning को दीजिए, यह छे दिन, और छे के छे दिन, current topic पर पढ़िए, जिससे कि आपकी performance निकल के आए, आप result दे और Sunday test का पूरा detail analysis करिए, अभी जैसे आप देख रहा हो कि जो आपको questions बिलना है, उनके level को पहले टब बनाया था वीजी, इसलिए बनाया है कि पहले आपको simple questions बनने चाहिए, आप मेंसे कुछ लोगों ने message कि सर, score नहीं आ पा रहा है, उस case में मैं आपको बोलूँगा, आ अपने आप concept बढ़ेगा, दूसरा wrong होने की वजे, आपकी जो है, वो calculation mistake है, उस पर ध्यान दीजिए, देखिए क्या होता है, कि तब paper से कभी भी performance ने आती, performance हमेशा simple paper से आती, अगर आप अच्छा cricket खेलना चाहिए, तो अच्छा match खेलना चाहिए, तो start basic से ही करना है, आप करना चालू करिया, पिछ पे रुखना तो चालू करिया, six vote तो मानने लगोगे, वही चीज़ यहां पर भी apply होती है, कि आप simple paper में performance दे, तो अब जो Sunday test मिले, पहने पांच मिनिट उसको आप दो, कि कौन से question simple है, कौन से tough है, full length paper का, FL का मतलब full length, full length paper का मतलब इसलिए हम कि आपको जादर से जादर एक्सपर इस question की practice हो, और simple question दूल पाओ और reasoning के भी कुछ questions करता हो, इसलिए अभी से reasoning स्टार्ट करें, आप में से कुछ लोगों को तुकि TWPTV मिलते हैं, इसका proof form बता दो, topic wise practice test, इससे जो current topic है, उसमें आपकी performance आएगी, इस course को design ही इतना महिमा पांडे का 9 के बाद मैस नीता तो भी उसने online होते हुए भी टॉप किया, तरिची में है, या इमरान को हैदराबाद इंवर्सिटी मिला, आप खुद सूचें कि जिनकी मैस, बॉन मैस वाले हैं, और भी आपको कई सारे बच्चों से मिलवाया गया है, जिनने online है तो पढ़ा ही करिए, और तॉप 100 में रैंक बनाएए, क्यों? क्योंकि एक सिस्टेमेटिक तरीके से पढ़ाएगी, तो जो मैं बता रहा हूँ, अगर आप उस बात को फॉलो करेंगे, उस बात को कवर करते हूं चलेंगे तो प्रॉलम नहीं है, ये दिमाग से निकालने कितने म माई एंड में पेपर होने वाला सोची अभी अक्टूबर है, अक्टूबर, नवंबर, डिसमबर, त्री मन्स, जनवरी, फर्वरी, मार्च, अप्रेल, फूर्स, सेवन मन्स ये, माई का भी पूरा मन्स मिलता, लगवग आठ महीन है, मैं कहरा, आप माल लो साथ महीन है, क्य तो क्यों नहीं होगा, तो दिमाग में एक ही चीज़ रखें कि ये सोचने की जगे कि क्या होगा, उसकी जगे ये सोचे क्या कर सकते हैं, तो आप सबको मैं फाइनली फिर मैसेज देना चाहूँगा, कि एक एंड पे आपको अभी टिग्ना मिल्टी पढ़ना, भी आठ ज़ दिन और टिग्ना मिल्टी चलेगा क्लास में, उसके बाद कैल्कुल स्टार्ट होगी, और वो भी इसलिए चलेगा, क्योंकि परफॉमेंस नहीं आने से हमने जिसे सलोखिया, वो ही काम आपको करना है, टेस्ट बुक एक जगुड सॉल करिए, सबजेक्टिव बुक कर लिज आपके बच्चों के डाउट होते हैं, आकसर कॉमन डाउट होते हैं, आप सबके भी वही, तो वो भी आपको मिलते जाएंगे, यानि रेगुलर क्लास को स्क्राइब करने का एक ही परफॉज है, कि आपके जो डाउट से वो और कितने काम हो सकें, वो भी एक कोशिस है, तो पॉजिटिव माइंड से पढ़ाई करिएगा, दूसरा आपके पास जो कोर्स है, उसमें एक ही कोर्स को चाल लेवल से कवर किया गया, पहले फांडेशन है, फांडेशन के बाद मेंस लेवल है, एडवांस लेवल है, एडवांस लेवल पर अभी नहीं जाईएगा आप, आ आईनली मैं सेशन एंड करना चाहूँगा, बस फिर से बोलूगा कि एक एंड पे आपको पढ़ना है करेंट टॉपिक, एक एंड पे जो टॉपिक हो चुके उनको, करेंट टॉपिक के लिए लगवर हो सकता हो, तो चार घंटे देने की कोशिश करिए, जो टॉपिक हो चु पर बहुत पर पर पर्फरमेस अच्छी आए और बहुत ही टाइम मैंजमेंट के साथ पढ़ाई करें पॉजेटिव माइंट से बिल्कुल मत दब रहे अभी सफिशेंट टाइम है बस जब थे एक्शन लेके पॉजेटिव माइंट से पढ़ने की कभी भी कोई प्रॉलम हो यह जो रेगुलर क्लास शेर करना है इसका भी एक परपजर क्योंकि आप में से कई सारे बच्चों ने बोला था ओनलाइन वाले के सब रेगुलर क्लास में एक क्लास में कितना कवर होता यह चीज दर चाहते थे वो भी आपके साथ अब हो गई है तो आपको कोई पॉलम नह होगी बहुत ही पॉजिटिव माइंड़ से पड़ी है अल दे बेस्ट एंड थेंक यू